हेलो बच्चो क्या हाल चाले आप सबके वेलकम बैक आज हम एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं अब मौझ मस्ती चल रही होगी आज आपकी अब छोटियां शुरू हो चुकी है कज बच्चों की कुछ बच्चों की होने वाली है शुरू अब दबा के अच्छे से बढ़ाई करेंगे प्रेशर कोई है नहीं अभी एक्जाम्स है नहीं अराम से अच्छे से लर्न करते होगे चलेंगे और बढ़िया पड़ाई करते हुए चलेंगे शुरू करते हैं आज का जो मारा टॉपिक है वो क्या है अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स और चैप्टर का नाम जो है यह हर बुक में अलग अलग तरीके से दिया होगा बट अंदर के लगबग लगबग सिमिलर होगा सेम होगा कुछ थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा होगा किसी बुक में थोड़ा बहुत लेस होगा बट जो में मेजर मेजर कवर करने इस चैप्टर में आपको यहां पर करवाता हुआ चलूँगा ठीक है तो अब इसके अंदर क्या होता है अकूंटिंग प्रिंसिपल्स और स् अपर कौन है टॉप लीडर्स इंडिया के अंदर कैसे चलेगा क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या है इनको हम कहते क्या है जो हमारा principles concepts और conventions होते हैं इनको altogether मिलके क्या बन जाते है मेरे gap का क्या मतलब होता है मैं बताता हूँ gap का क्या मतलब होता है gap की बाइब तो full form देखते हैं क्या होती है इसका मतलब होता है generally accepted accounting principles जनरली accepted accounting principles अब होता है देखो यहाँ पर मैंने तीन चीज़े लिखी है principles concepts conventions अब कुछ set of rules कुछ set of concepts कुछ set of मेरे जो streamline बने होते हैं कि मेरे को कैसे काम करना है उसके कुछ जो sets होते हैं कि हमें कैसे क्या चीज करनी है अब accounts में कौन बताएगा क्या चीज करनी है वो हमें बताएंगी हमारी authorities authorities के नाम मैंने अभी आपको बताए थे कौन-कौन सी ICAI हो गई Indian Chartered Accountancy Institute और क्या हो गया Ministry of Commerce हो गया और हमारे पास companies आक्ट विखेर में भी changes होते रहते हैं हमारी Government of India करती है through Ministry of Commerce अब इन तीनों को जो कहते है principles concepts और conventions इनको हमने general नाम दे दिया gap अब बार बार यह तीन words ना use करके simply क्या use कर सकते हो gap कि हम accounting कैसे करते हैं through gap gap का क्या मतलब होगे generally accepted accounting principles मतलब जो general होते हैं बहुत जादा general होते हैं और accepted होते हैं हर कोई accept करता है कोई मना नहीं करता इसको accept करने के लिए और accounting principles अकांटिंग principles तो हमारे हैं जो set of rules है defined है जिसके दुरू हमें accounts करने ही है तो start करते हैं पहले बात करते हैं कि कौन-कौन से मारे पास basic-basic accounting principles या conventions या concepts हैं तो अभी हम बात करेंगे concepts और assumptions की फिर इसके बात अगला topic जो करेंगे करेंगे conventions का तो यहां पर मैं किसकी बात कर रहो हूँ अभी यहां पर मैं बात कर रहों concepts and assumptions अब fundamental कितनी assumptions है मारे पास 3 assumptions आपके सामने screen पर तीन assumptions आ रही है एक-एक करके मैं इनको समझाता हुआ चलता हूँ आपको, पहली assumption क्या, going concern assumption, going concern का क्या मतलब होता है, going concern का मतलब होता है, कि business चलता रहेगा, उसके मालिक, उसके owners, उसके shareholders, उसके managers, उसके creators, debtors, उससे related कोई भी बंदा, जिन्दा रहे, नहीं रहे, उसके साथ रहे या ना रहे उसके साथ छूटता चला जाए, but business क्या रहेगा, चलता रहेगा, अब आज आप देखो, kingfisher, हमारा जो favorite example चलता रहे, शुरूगी class से, विजे माल्या, हडगया kingfisher से, उसको निकाल दिया kingfisher से, उसके बाद पैसा नहीं था, kingfisher बिग गया था, kingfisher, तो आज भी kingfisher चल र कर जाए, भले ही वो साथ छोड़ दें business का, but business क्या है हमारा, चलता रहेगा, हर साल चलता रहेगा, तो going concern assumption क्या कहती है, business will go on forever, business will go on forever, पर अब एक चीज़ देखो, यह assumption है, assumption का क्या मतलब होता है, कि हम assume करके चल रहे हैं, कि business will go on forever, बड़ ऐसा हो भी सकता है, कि वो ना चले, बड़ जब हम accounts पढ़ते हैं, जब हम accounting करते हैं, हम यह सोचके करते हैं, कि business हमेशा के लिए चलता रहेगा, तभी हमारे पास दो खर revenue expenditure, revenue expenditure तो मेरा हो गया कि जो मैंने भई साल भर में अपने छोटे मोटे खर्चे थे, rent था, electricity bill था, salaries थी, इसको अभी के लिए ग्नॉर करते है, capital expenditure क्या होता है, जो मैं अपनी capital पे invest करता हूं, expenditure करता हूं, क्या मैं major major बहुत मोटे मोटे खर्चे करता हूं, business में, कौन-कौन स लेता हूं, machinery लेता हूं, furniture and fittings लेता हूं, तो क्या मैं मान के चलता हूं कि मेरा business 2-3 साल चलेगा, नहीं, मैं इसको किस assumption से लेता हूं, कि मैं इसको बहुत साल चलाने वाला हूं, मैं कम से कम इसको 8-10 साल, 12-15 साल, इस assumption के साथ लेता हूं, नहीं तो मैं investment ही नहीं करूंगा, तो उसकी life forever होनी चाहिए, उसकी legacy continued रहनी चाहिए, जैसे reliance में वहले दीरुबाई अम्मानी थे, फिर अब मुकेश अम्मानी है, आगे जाके उनके बेटे और उनके बच्चे संभा लेंगे, तो forever एक legacy चलती जा रही है, जो कि business में चलती रहनी चाहिए, इसी concept की वज़े स हम अपने assets record करते हैं, कौन से assets record करते हैं, long term assets record करते हैं, अगर यह assumption ना हो तो हमारा long term कुछ होगा ही नहीं, clear है यह चीज़, अब आगे बढ़ते हैं, consistency assumption, दूसरे assumption कौन सी हमारी consistency assumption, consistency क्या कहता है, कि जो भी हमारे accounting methods है न, वो हर साल similar रहने चाहिए, methods should remain similar और consistent, remain consistent, या फिर similar, क्यों रहने चाहिए, same, या फिर क्यों रहने चाहिए, consistent year over year, अब एक बात देखो, cricket में भी न, किसकी बात करते हैं, consistency की बात करते हैं, कि एक player 10 match खेला, 10 match में, suppose मान लो, उसने 1 match में मारे 110 run, दूसरे match में मारे 90 run, बाखी matches में run ही नहीं मारे, उसने बहुत कम run मारे, तो लोग क्या कहते हैं, इसके first form तो है शायद, बड़ इसके बास consistency नहीं है, consistency होनी बहुत जरूरी है, अच्छा player है, we know that, इसके past records देखें के तो बहुत अच्छा player है, बट consistency नहीं आ रही है, तो consistency नहीं आती तो उसको हटा दिया जाता है, खराब performance मानी जाती है, same way एक साल में कुछ methods follow कर रहा हूं, दूसरे साल में कुछ methods follow कर रहा हूं, तो क्या मैं comparison कर पाऊंगा अपने profits का और अपनी transactions का, जो भी मेरी transactions हो रही है, मैं नहीं कर पाऊंगा, मिर लिए बहुत difficult हो जाएगा, अब सर ऐसे कौन से अलग-अलग methods होते हैं, आपको एक example देता depreciation में depreciation एक chapter आएगा अभी आपका आगे, उसके अंदर बहुत सारे methods होते है, depreciate करने के assets को, उन में से दो methods आपको बताता हूं, simple simple, एक होता है मेरा straight line method, straight line method, जोसको मैं कहता हूं SLM, और एक होता है मेरा return down value method, method, जोसको हम short form में कहते हैं, WDV, अब मानलो 2018 में state line method के थूँ depreciation charge कर रहा हूं, और मैं 2019 में आते ही कौन सा method adopt कर लेता हूं, written down value method, तो क्या मैं comparison कर पाऊंगा, क्योंकि दोनों में values अलग-अलग आती हैं, दोनों के premises अलग-अलग हैं, तो मैं comparison ही नहीं कर पाऊंगा, अब जब मैं comparison नहीं कर पा रहा, तो मैं कैसे improvement लाऊंगा, suppose मेरे को पता लगा, कि मेरे पिछले साल sales कुछ होई थी, मालो एक लाग होई थी, इस साल मेरे sales एक लाग 20,000 हो रही है, लेकिन inventory जो मैंने value करी थी, जो मैं sales में goods बेच रहा था, उनकी valuation last year कुछ और थी, इस साल कुछ और है, मैंने last year कुछ और method follow किया था, इस साल कुछ और methods हो रख क्योंकि consistency बहुत important है, now moving on, अब कहते है, accrual assumption, बहुत important है यह चीज, accrual assumptions का क्या मतलब होता है, अब इसके अंदर cruel नहीं है, cruelty नहीं है, but क्या है, accrual है, a double c, r u a l, accrual assumption, accrual का क्या मतलब होता है, देखो, अब suppose, हमने न, मालो मैंने business कर रहा हूँ, मैंने Samsung का showroom ख 1st April को, मेरा rent जाता है, 1st April को advance में rent जाता है, मैंने इसन रेंट पे किया, rent paid, 50,000, कितना पे किया मैंने rent, 50,000, अब हुआ क्या, अब next month आ गया, 1st May, 1st में को मेरे पास अभी cash नहीं था, थोड़ी cash के दिक्कत चल रही थी, और मेरा जो landlord था, मुझसे cash में rent लेता था, मैंने उनको बोला भी check से ले लो, तो उन्होंने मना कर दिया, तो मैंने क्या किया, मैंने 1st June को, मैंने उनको कितना rent दे दिया, मैंने उनको दोनों महिनों का rent एक साथ दे दिया, मैंने का सर यह लो, आप 1,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 बात बताओ मैं अपने accounts में जो मैंने record करें एक या man record कर 57 2000 wäre linking cash concept एक को ऐंकता है लो इस इत ह्रोयल concept कैस्ट कहते है जब cash गया आया उसक्राइब करो cash के transaction मेरा cash कब घया मेरा cash गया first जून को अगर में rule concept पर आ जाउं तो अक्रूवल क्या केता है कि since आपका जो परंट था वह में के महीने को पल्ए आप उसको जून में पे करोули हैं अगले सichen करोगे कब करोगे में अप पर चारव करना करती कोई भी इंट करती हैं कोई भी एक्स prymy करेंगा अब सर कॉंसी इसि पीरिट में रिकॉर्ड नहीं तो मैं मना नहीं कर रहा आपको cashbook भी maintain करते हैं cashbook में maintain करेंगे कि first June को हमने cash दिया but जो हमारी books of accounts है जहां पर हम final accounts बनाएंगे अपना profit and loss account बनाएंगे वहाँ पर क्या record करेंगे किस date को गया मेरा rent वहाँ पर record करेंगे मेरा rent में के महिने के लिए तो में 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 ही डालूंगा राइट है अब में मैंने जैसे suppose rent नहीं दिया क्योंकि में अबाद cash नहीं था तो में में वह rent क्या बन जाता है मेरा यहां पर outstanding rent outstanding rent बन जाता है यहां पर क्योंकि अभी outstanding है ना मैंने अभी देना है ना तो जब मेरे को देना है मेरी एक obligation हो गई तो obligation होती है तो क्या होती असे या liability liability क्योंकि liabilities क्या होती है जो मैंने भार देना है लोगों को whatever I owe to people that is my liability तो यहां पर outstanding rent बन गया first में को में के महिने तक वह standing रहा जून में जब मैंने दोनों महिनों की payment कर दी तब वो क्या हो गया मेरा rent paid हो गया बट वह rent paid मेरा किस period को paid time करता था में को 50,000 और जून में 50,000 तो मैं एक लाग जो pay किये मैं record करूंगा 50,000 में में कर चुका ही होगा पहले ही जून तक आने का wait नहीं किया होगा मैं में में रिकॉर्ड कर लिया होगा कि मेरा rent का खर्चा है इस महिने और मैंने फिर जून में record किया होगा 50,000 ठीक है अब आप आपको यह समझा आगे होगा cash concept भी मैंने आपको समझा देगी cash book में एक लाग जून में रिकॉर्ड करेंगे में में कुछ रिकॉर्ड नहीं करेंगे क्योंकि में में हमारे पास cash नहीं था तो यह तीन हमारे पास fundamental assumptions है इन तीनों को कहते है fundamental assumptions और हमने हमें किस ने दी है assumptions ICAI ICAI क्या है मेरा Institute of Institute of Chartered Accountancy आप में से बहुत में जाना पड़ेगा अपने forms लेकर अपने mark sheets लेकर और admission लेने के लिए रिजिस्टेशन के लिए तो याद रखो यह ना Institute of Chartered Accountancy of India इसने यह तीन fundamental assumptions कौन-कौन सी तीन assumptions हैं पहली हो गई सर going concern assumption second assumption मेरी कौन सी होगी मेरी होगी consistency assumption थर्ड अभी हमने ताजी ताजी पढ़ी क्या नाम है उसका जल्दी बताओ जल्दी बताओ अक्रूवल assumption ठीक है अक्रूवल concept अब आगे बढ़ते हैं कि fundamental assumptions होगे यह बागी के assumptions देखते हैं कौन-कौन सी है बागी concepts और assumption में कहते हैं कौन-कौन सी है हमारी fourth assumption business entity concept business entity concept business entity में क्या कहता है मैं आपको बताता हूँ देखो मैंने यहां पर दो drawings होना ही है एक कौन है एक owner है और दूसरा क्या बिजनस है तो business entity क्या कहता है कहता है owner को separate रखो और business को separate रखो यह बात मैंने आपको पहले भी बताई है मैंने शुरू में बताई दी कि accounts पढ़ने पहले कैसे सीखेंगे कि थे मेंygusal business कि अंगल करते है कि क्सके हिसा नहीं बनते जो उसका owner होता है यह उसा Ռलिक हुटा उसके साब कभी भी ऑम account प्रेपियर क्रें करते हैं यह accounting transactions नहीं करते हैं हम हमेशा कैसे क्र बिजनस केinoses अब मैं अगर पैसा लगाता हूँ अपने बिजनस में तो बिजनस क्या कहता है कि मेरे को अपने ओनर को एक दिन पैसा वापस करना है हम किस के हिसाब से देख रहे हैं अगेन अगेन मैं यह वाद रिपीट कर रहा हूँ बिजनस के हिसाब से देख रहे हैं मैं कौन हूँ बिजनस के लिए मैं भी एक उधारी हूँ मैंने बिजनस को उधार दिया हुआ है क्या उधार दिया हुआ है जो मैंने कैपिटल लगाई है मैं बिजनस में क्या लगाता हूँ capital लगाता हूँ suppose मैंने 10 लाग रुपे business में लगाए capital लगाए अपना business start करने के लिए तो जो मेरा business है मेरे business के लिए तो मैं उधारी बन गया है क्योंकि मैंने business को क्या दिया हुए उधार दिया हुए credit दिया हुए so business के लिए मैं क्या बन गया liability बन गया कि business ने मेरा पैसा एक दिन मेरे को lot आना है business अलग चीज है और owner अलग चीज है ये बात मान के चलना ठीक है I hope this thing is clear to you जितनी भी accounting transactions होती हमेशा business के साब से करेंगे फिर कहते है money measurement concept money measurement concept नाम से समझने की कोशिश करो दो चीज़े आ रही है उसका अंदर money दूसरी चीज क्या रही है measurement समझने की कोशिश करो सोचो सोचो क्या होगा ये कहता है कि जितनी भी चीज़े measurable in money होती है money terms सिरफ वही record करेंगे क्या करेंगे record only those transactions which can be expressed in monetary form monetary form अच्छा सर इसका कुछ example दो ठीक है बच्चो मैं इसका एक example देता हूँ आपको अब आज मान के चलो apple company है या facebook company है अब इसमें से facebook से चलो अगर mark zuckerberg आज हट जाए अपना business किसी और को बेच दे क्या impact आएगा facebook पे बिलकुल आएगा क्यों नहीं आएगा impact वो impact positive भी हो सकता है negative भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है तो क्या हम उस impact को record करेंगे आप अकाउंट में भले उससे में बहुत ज़ादा नुकसान हो रहा हो या बहुत ज़ादा फाइदा हो रहा हो मैं नहीं करूँ हो क्योंकि वो money के टर्म में मैं करी नहीं सकता आज आप कहोगे सर उसके जाने से एक लाग करोड का नुकसान हो सकता है तो मैं यही कह रहा हूं कि हर कोई अलग अलग नुकसान बता रहा है सारे अगर individual same set of principles follow करके एक नुकसान बताएं measurement concept simply क्या कहता है record only those transactions which can be measured in terms of money या monetary benefits में जो हमें पता सकती है clear है अब आता है accounting period concept accounting period concept इसके बार में मैं बताता हूं आपको accounting period concept क्या कहता है कि हमें पता है going concern concept सिथे जब बहुन साहलों जो कर ने हर साल करते हैं एवरी एर्टें करते हैं कि हुआ हर साल करते हैं Ừ settra कठे दे एीवरी अम एक साल की Ἁकॉंटिंग करते हैं फिर अगले साल की accounting करते हैं, फिर उस से अगले साल की accounting करते हैं, तो accounting period concept अगर ना होता तो हम business की accounting करते ही नहीं, हम क्या करते हैं, going concern, follow करते हैं, हम कहते हैं, बहुत सालों तक चलना है, तो बहुत सालों बात देख लेंगे, just because of this accounting period concept, हमने अपने business को छोटे-छोटे periods में सकते हैं बहुत सिंपल सी चीज आप सबको clear हो गई होगी ज्यादा कुछ है नीस के अंदर फिर किते हैं cost और historical cost concept अच्छा जी सर ये क्या चीज है historical cost historical का एक मतलब तो समझा गया history जो history में हुआ अब मैंने suppose क्या किया मैंने 110 2011 मैंने इस दिन क्या खरीदी एक मैंने खरीदी थी building कितने की ली थी building मैंने लीती चलो ले ले लेते हैं 40 रुपे कितने की लीधी 40 रुपी इस की अब हुआ क्या डेली में रहता हूं मैं डेली में जानी चाहिए 45 lakhs नहीं सर इसकी तो value करो आप 80 lakhs एक और आता है वो कहते है तकी value रखो 70 lakhs मैं कहाता हूं भाई किसकी सुनूं किसकी सुनूं फिर valuer आता है एक वाइलिवर एक्सपर्ट जो थे होते हैं जो valuation करते है वह आके तक है इसकी value रखो 50,00,000,000,000 अब खीक है तो इन्हें दूसरे valuer से पूछा दूसरा valuer कहते है सर आप इसकी value रखो कितनी 52,00,000,000,000 कोई बात नहीं सबने ऐसे से value बता है हर को यह अलग-अलग value बता रहे है कोई भी set of rules या principles नहीं है जिससे आप इन values पर आ रहे हो हर किसी का अपना-पना कहना है कि सर इसकी इतनी value होनी चाहिए इसकी इतनी value होनी चाहिए जो valuation वो भी कुछ assumptions यूज करके value बता है बट उनमें भी मैं जितने value ऐस्पर्ट से पूछूँगा हर कोई अलग अलग value बताएगा कोई भी similar या same value नहीं बताएगा तो तो historical cost और cost concept क्या कहता है कि आपकी जो building है यह आपके कोई भी asset है अब उसको कौन सी value पर record करो जितने पर आपन आट अ प्राइस आट विच इट वाज परचेज बही चारिस लाग के ली थी ना हमने बिल्डिंग उसको चारिस लाग पर रिकॉर्ड गरते हुए चलो ठीक है अब ऐसे मशीनरी होती है बहुत सारे चीज़े होती है तो मार्केट वाल्यू भले उपर नीचे हो कहते अभी मार करेंगे जिस व्रॉप हमने खरीदा है जिस ब्याली ठाज हो तो क्या के देंगे लुट सिंस हमने पढ़ी खरीदा हो तो उसको क्या करेंगे ङस्ट और कदेंगे Sexual कोस्त अगला अगला topic अगला हमार पार concept concept dual aspect concept अच्छा एक बात बताओ अपनी बुक पे नाम पढ़ना ज़रा नाम क्या दिया हो आपकी बुक का देखो देखो cover page देखो सबसे पहला page देखो जो cover है उसके उपर लिखा है क्या लिखा है उसके उपर double entry bookkeeping double entry bookkeeping double entry bookkeeping का क्या मतलब हो गया मैंने आपको बताया था idea देथा हम आगे जब पढ़ेंगे ना journal entries वाले chapter उसके अंदर आपको बहुत अच्छे समाझ में आ जाएगा कोई doubt ही नहीं रहेगा dual aspect का क्या मतलब होता है हमारी एक transaction होती है debit की और एक transaction होती है credit की तो जब कोई भी transaction होगी ना उसके अंदर दो dual effects होंगे एक debit का होगा एक credit का होगा हमें इशा हर transaction की दो effects पढ़ेंगे अचा कोई भी transaction बोलो कोई भी चलो मैं यहां पर बोलता हूँ cash deposited into bank मेरे पास 50,000 बड़े थे मैंने bank में deposit करा दिया तो दो transaction सर इसके अंदर क्या होई मैं बताता हूँ न क्या होई एक तो मेरा bank balance बढ़ गया और दूसरी transaction के मेरा cash balance घट गया तो मेरी यह cash आया और goods गए सर अच्छा अगर आपने उधार पर बेचा होता समान उधार पर आपने समान बेचा तो तब तो cash नहीं आया आपके पास विल्कुल ठीक बात है तो मेरे क्या गए sales होई मेरी goods गए और मेरे पास क्या आगए debtor आगए मेरे पास debtor कौन होते हैं जिनसे मैंने पैसा लेना है तो मेरी बुक्स में cash की जगा क्या आगए debtors आगए जिनसे में कल को पैसे लूँगा तो वह भी assets हो गए cash भी मेरा asset है और debtors भी मेरे assets है तो goods गए और में पास debtors आगए जिनको धारी पे माल बेचा आज नहीं तो कलो में को cash दे देंगे हर transaction का dual aspect होता है आप मेरे को बताना सर comments में कि सर यह बताओ कि इस transaction में कैसे dual aspect होगा मैं आपको बताऊंगा फिर dual aspect उस transaction का कैसे होगा कोई भी transaction सोचलो अपने दिमाग में कोई भी जैसे जो भी आ जाती है दुनिया जहान की कोई भी transaction उसमें आपको बताऊंगा कि dual aspect accounts के perspective से कैसे होगा ठीक है अब कहते है revenue recognition concept revenue recognition concept important चीज है revenue recognition concept कैते revenue को कब recognize करो recognition की जगा आप यहाँ पर interchangeably क्या यूज करते हो realization revenue recognition या revenue realization concept इसका क्या मतलब हुआ कैते revenue को कब recognize करो revenue को तब recognize करो जब वो आपको मिल चुका है या जब वो transaction हो चुके सपोज आज क्या होता है मेरे पास first April को order आया कि हमें क्या चाहिए 50 TVs चाहिए आप बेच दो में 50 TVs मैं तो ठीक है मैं 50 TVs supply करूंगा मैंने 50 TVs कब supply करे मैंने supply करे 15-4 को 15-4 को मैंने sales कर दी sales हो गई मेरी 50 TVs की ठीक है order आए था first four को सेल होई है 15-4 को तो मैं कब recognize करूंगा सेल का क्या मतलब होता है कि मैंने dispatch कर दी मैंने ownership भी transfer कर दी अभी तक ownership किसके पास थी मेरे पास थी मेरे नाम पे थे वह goods अब मैंने आगे थार्ट पार्टी को जो मेरा customer है मैंने उसको transfer कर दिये goods तो मेरी sales किस दिन recognize होगी first April को होगी या 15th April को होगी 15th April को होगी मेरी sales recognize मेरी first April को नहीं होगी फ्यूंकि first April को तो order आया था suppose मैंने मान लो 10 April को मैं माना होता order accept करने के लिए मैं 10 April को मान गया कि मैं order accept कर लूँगा order accepted पर अभी भी मैं order accept कर रहा हूँ न मैं transfer of ownership तो नहीं कर रहा हूँ ownership मैं किस दिन transfer कर रहा हूँ मैं कर रहा हूँ 15th April को तो कहते है revenue तब realize या तब recognize करो जब वो हो चुका है सिरफ बातों बातों में नहीं होगा कि आपने phone कि माल भेज़ दो मैंने ठीक है मैं भेज रहा हूँ तो मैंने revenue recognize कर लिया नहीं जब तक मैं transfer नहीं करूँगा तब तक मैं उसको realize नहीं करूँगा तब तक मैं उसको recognize भी नहीं करूँगा यह realization और recognition interchangeably यूज होते हैं इनका meaning सेम होता है यह अगला concept देखते है matching concept matching concept matching concept क्या कहता है मुझे matching concept कहता है आपकी income या आपको जिस के लिए आपको पैसा मिला है तो अपने expenses भी आप उसी में से निकालो कैसे मैं आपको बताता हूं कि अब क्या हुआ कि मैं एक NPO चलाता था मैं क्या चलाता था एक NPO चलाता था NPO किस चीज क्या था मेरी थी sports academy मेरी क्या थी sports academy थी sports academy में क्या हुआ किसी बंदे ने आया कोई बंदा के बोला कि मैं sports के लिए कुछ करना चाहता हूं तो आप बता हूं मैं कैसे मदद करूं आपकी तो मैंने गया कि हमारा match हो रहा है cricket का tournament चल रहा है price distribution अब कहते है जो यह 10,000 आपको पैसा मिला है न अब आप जितने भी expenses करोगे price distribution के तो इन में से minus करना आप वो खर्चे सपोज मेरे trophies में लगे 5000 certificates पर लगे 2000 बस इतना ही खर्चा था मेरे बैलन्स कितना रह गया है यहां पर 3000 तो कहते है यह 3000 भी आपके special fund के पड़े रहने चाहिए आपने match कर लिया अपने revenue और expenses को कैसे match कर लिया 10,000 मिला दा price distribution के लिए इस में से मैंने 5000 किसके दे दिये जो आपने trophies दी और 2000 किसके दे दिये certificates के यह किसके है और यह किसके है certificates के यह मेरी कहा है remaining amount remaining fund तो कहता है कि match करते हुए चलो अपने revenue को और अपने expenses को अब 3000 को आप किसी और चीज के लिए use नहीं कर सकते हो जब आप price distribute करोगे यह जब आप certificates दो गए आप जब कोई ऐसी कोई ceremony करोगे 3000 महीं पर ही use करना समझ में आ रही है यह चीज तो कहता है match करते हुए चलो अपने revenues को और अपने expenses को जिस चीज के लिए income आई है यह जिस चीज से income हो रही है उसी के खर्चे उसमें से minus करते हुए चलो अब objectivity concept हमारे last concept है बहुत simple concept है objectivity क्या कहता है कहता है हर इंसान का अपना कोई objective होता है बट जब इंसान accounting statements prepare कर रहा होता है तो अपने objective को उसको side में रखना चाहिए और उसको कैसे करना चाहिए true and fair true and fair accounting करनी चाहिए उसे कैसे accounting करनी चाहिए true and fair उसको अपने personal biases हटा के अपने personal objectives हटा करके उसको कैसे करनी चाहिए true and fair एक honest इंसान की तरह उसे सारी accounting करनी चाहिए वो कोई भी कौन कौन होते है management, owners, creditors, debtors, shareholders, जितने भी लोग business से associated होते हैं, जिनका भी business में interest होता है, वो लोग effect हो जाते हैं इस चीज से, तो इसलिए हमें कैसे करनी चाहिए, accounting हमेशे true and fair, कुछ भी गलत facts या कुछ भी गलत accounting treatment हमें नहीं करना चाहिए, कोई भी statements हाइड नहीं करनी चाहिए, अपने personal biases नहीं लाने चाहिए, तो हमारे टोटल 11 accounting assumptions या concepts है, शुरू से एक बार नाम पढ़ते हुए चलते हैं, देखते हैं कौन-कौन से करे थे, तीन हमारी fundamental assumptions है, कौन-कौन सी going concern assumption हो गई, कि business हमेशा चलता रहना चाहिए, consistency assumption होगे कि methods all across the years सेम रहने चाहिए, बढ़ हम इसमें rigid नहीं हो जाते हैं कि हर साल सेम रखेंगे, कई बार अगर जरूरत पढ़े कि लगता है कि अकर दूसरा method adopt करता हूं और मेरी accounting अच्छी हो जाएगी उससे मैं अपनी जादा information disclose कर पाऊंगा या मिरको law ने बोला कि accounting method change करो तो मैं कर सकता हूं, जरूरी नहीं है कि साल दर साल हर बार सेम रहेगी बढ़ हाँ, अगर जरूरत है तब ही change करूंगा वरना नहीं करूंगा, ठीक है, जैसे हम लोग घरों में रहते हैं, तो जब घर कब shift करते हैं, जब बहुत ज जरूरत लगती है कि घर shift करना है, हर सल थोड़ी घर shift करता रहता हूं, तो वैसी इसको relate करते हूं चलो, पहली going concern, दूसरे हमने consistency करी, थर्र हमने करी accrual assumption, accrual assumption क्या होता है, जिस महीने का खर्चा होता है, या जिस महीने की income होती है, उसी में ही record करेंगे, आगे पीछे नही करेंगे, पिर आजाती है business entity, कि आप अलगो, आपका business अलगे, दोनों को mix मत करो, accounts किसके साब से prepare करोगे, business के साब से prepare करोगे, अगला money measurement concept, कहता है जितनी भी चीजों को money, money के terms में measure कर सकते हैं, सिरफ वही वाली transactions record करो, non monetary transactions record मत करो, जरुरत नहीं है हमें उसकी, फिर क्या कह करते है accounting period concept, कहता है अगर यह assumption नहीं होती तो business will go on forever, going concern concept रहता है, अगर यह assumption नहीं होगी तो हमारे periods एक एक साल या quarter wise या half year wise वो नहीं बन पाएंगे और हम accounting नहीं कर पाएंगे, अगली assumption क्या कहता है cost या historical cost concept, market value पे record मत करो, assets को किस पे record करो, जितने का खरीदा उतने पे कर मैं बहुत अच्छे से बताऊंगा, और हां इसमें को comments में बताने वाले हो, कि सर यह मेरे दिमाग में transaction आई, इसके बारे में आप बताओ, कि इसकी debit side क्या होगी या credit side क्या होगी, इसमें dual aspect क्या होगा, दो transactions क्या होगी इसके अंदर, फिर revenue recognition concept, revenue recognition concept क्या कहता है हमें, कि जब revenue हमारा realize होगा, उसी time हम इसको record करेंगे, उससे पहले या बाद में नहीं करेंगे, फिर कहता है matching concept, जिस चीज के लिए income है, उसी से खर्चा निकालो उसका, फिर last कहता है, objectivity की true and fair रखो accounts को, और personal bias से दूर रखो, personal objective से दूर रखो, I hope यह 11 आपको जो concepts से assumptions से clear होगी, पहली तो आप इनको अच्छे से कर लेना, कोई doubts हो तो मुझसे पूछ लेना, अब next topic जो हमारा है आज की class का, इसके बाद एक IFRS के बारे में बहुत छोटा सा note है, वह मैं आपको बता दूँगा, उसको बहुत detail में नहीं पढ़ना है, theory है उसके निदर थोड़ी सी, accounting conventions की बात करत मैं आपको पहले दो बताता हूँ, यहाँ पर, पहले दो मैं का कह रहा है, convention of full disclosure, full disclosure में क्या कहते है, full disclosure में कह रहा है कि में को क्या करना है full disclosure के अंदर, जितनी भी मेरे पास information है, जितनी भी information है मेरे पास, जिस से मेरे accounts effect हो सकते हैं, वो सारी की सारी बता दो, जी हाँ सारी की सारी fully disclose कर दो fully disclose कर दो सारी की सारी चीज़ें अब क्या क्या disclose कर सकता हूं मैं fully अगर मैं कोई methods change करना चाहरा हूं अगले साल अभी नहीं कर रहा हूं कब कर रहा हूं change of methods change of accounting methods change of accounting methods हो गए मेरे यह change करना चाहरा हूं मैं और क्या मैं करना चाह रहा हूं मैं मान लो किसी एक नई डारेक्टर को लाना चाह रहा हूं ऐसी information बदा दो जिससे effect हो मेरे accounts या हो सकते हैं future में इंट्रस्टेट तो भले आज Mark Zuckerberg जाएगा अगर में को पता लग जाए कि Facebook छोड़के जार है अगर बंदा आ रहा है Mark Zuckerberg को replace करके तो मेरे को पता लग जाए कौन आ रहा है उसके आने से क्या होगा उसके आने से मुझे पता लग जाएगा कि बंदा Mark Zuckerberg से बेटर है या बेकार है बेटर होगा तो मैं शायद Facebook के और Shares खरीद लोगा और अगर बेकार होगा तो मैं पस जो Facebook के अभी Shares पढ़े होंगे मैं उसको बेच दूँगा तो इसलिए full disclosure कहते है कि अपने accounting methods जितनी भी चीज़े आपके account को effect कर सकती है numerical data को effect कर सकती है वो बताते होए चलो सारा का सारा disclose करते होए चलो दूसरी के convention है दूसरी materiality की है यह पहले वाले के against है यह पहले वाली convention के against है पहली कौन सी छरुजियर कैंद और दूसरी कौन सी मेरे पास materiality की है तो full disclosure के against जाता है यह कहता है ज новых Material information बता में material information मि रिको मद बता ओ कौन सी बता हू सिर्फ material information अच्छा material material information कौन सी होती है material information अच्छा एक बाह बताओ अगर आज मेरे को पता लग जाए कि टाटा मोटर्स ने 10,000 रुपे का उसका कोई employee उसने चोरी करी है तो क्या मेरे लिए material information है कि टाटा मोटर्स का एक employee 10,000 रुपे निकाल के ले गया मैं को मेरे लिए कुछ भी information नहीं है कुछ भ करोड़ों की लाखो करोड़ों अर्बों की company है अगर उसमें से कोई 10,000 निकाल लेगा तो इससे मेरे shares पर या मेरे किसी भी चीज़ पर impact नहीं आएगा सर क्यों नहीं है क्योंकि बहुत छोटी से transaction है इतने बड़े अगर मैं समुद्र में से अगर एक बूंद निकाल लो न तो उससे समुद्र को कोई फरक नहीं पड़ेगा तो यह वैसी information है तो कहता है इस information को दो ही मत यह information क्या है यह information है immaterial खाली कौन सी information दो material information दो अब material information कौन सी होती है विजे मालिया 9000 करोड लेके विदेश भाग गया क्या यह मेरे लिए material information है बिल्कुल है सर 9000 करोड लेके भागा इस से मेरे accounts impact होंगे तो हम जब भी audit करते हैं उसके अंदर हम materiality निकालते हैं कि इतनी amount से उपर वाले information मेरे material होगी और इस amount से नीचा वाले information मेरे लिए immaterial होगी I hope यह clear है आपको full disclosure और materiality यह दोनों एक दूसरे के थोड़ा सा अगेंस चलते हैं थोड़ा सा अगेंस थे एक दूसरे के बढ़ हमें दोनों conventions फॉलो करनी है अधिये हमारा लास्ट कॉंसा convention of conservatism सर यह क्यों होता है conservatism conservatism का मतलब मैं बताता हूँ देखो पहले उपर का कह रहे है था full disclosure कि भई सारे information बताते हो चलो कुछ भी change हो रहा है बताते हो चलो कौन से information जो मेरे को impact करेगी full disclosure में कौन सी which will impact the business and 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 what numerical data of business in in what in profit and loss account and balance sheet ठीक है जो भी मेरे profit and loss account और balance sheet के figures को आगे जाके impact कर सकती है information वो मैं बताता हूँ चलोंगा फिर कहता है convention of materiality कहता है सिरफ material information बताओ सिरफ यह वाली material information बताओ और कौनसी information मद बताओ इं material information को इं material information को मद बताओ अगर किसी ने ताटा मोटर्स में एक गल्ले में से 10,000 रुपे चुरा लिये तो मेरे को मद बताओ वो क्योंकि वह एक बहुत छोटी information है वो मेरे losses and expenses but don't anticipate future income, don't anticipate future income कहता है खर्चे जितने तुमारे होने वाले near future में anticipate मतलब उसका अंदाजा लगाते होए चलो और उसको record करते होए चलो जैसे मैंने समान बेचा था एक रुपे का मैंने सेल करी थी एक लाख रुपे की goods बेचे थे तो मेरे को पता था जो सामने वाली party है थोड़ा सा उसका दिमाग फिसल सकता है payment करते वक्त कैसे फिसल जाएगा एक लाख रुपे जब मैंने उसको माल बेचा है तो मुझे 95,000 ही शायद देगा मेरे दिमाग मे बनाता हूँ चलता हूँ मैं 5,000 रुपे का खर्चा अभी से बनाता हूँ चलूँगा कि मैं doubtful हूँ प्रोवेशन को क्या कहेंगे provision for doubtful debts कि मेरे को नहीं लग रहा कि 5,000 रुपे मेरे देगा बाकि 95,000 दे देगा तो मैं एक खर्चा पहले से एक लाख 5,000 भी तो दे सकता है क्या पता हूँ मेरे को कहें कि सार आपने टाइम पर माल पहुंचा दिया हमारी reputation बन गई हमारे client के साथ अच्छा संबंद बन गई आपके माल भीजने की वज़ए से तो मेरे को एक लाख 5,000 भी तो दे सकता है बट हमारा account कहता है कि जादा जो income होने वाली है उसको मत anticipate करो क क्या करो जो तुमारे जादा खर्चे होने वाले है उसको anticipate करो जैसे आप लोगों का exam होता है और आपकी तयारी नहीं होए होती तो अब शुरू में क्या सुच रहे होते तयारी के टाइम कि मैं छुट्टी का क्या बहाना मारूं कि मेरी तब्य थराब है या क्या है बट हो जो सकता है उस दिन आपने जो पड़ा हो वही आए exam में तो आप हमेशा लेकिन क्या सूच के चलते हो कि मैं छुट्टी करूं छुट्टी करूं और छुट्टी का क्या बहाना मारते होए चलो तो जितने भी losses और expense होते हैं उनको मैं anticipate करता हूँ चलता हूँ उनको मैं record करता होँ चलता यह यहां पर तीन ही कंवेंशन हमारे तीन से जादा कंवेंशन नहीं हैं हमने पीछे कितने concept करें ग्यारा और तीन हमारे कंवेंशन होगी टोटल 14 होगे हमारे पास आपको यह सारे के सारे learn करने हैं समझने हैं exam में आएंगे explain करने को यह one marker में भी आ सकते हैं क्य क्या होता है सरी अभी तक तो gap पढ़ रहे हैं generally accepted accounting principles आपने शुरू में बताया है यहां पर यह क्या होता है IFRS अब क्या होता है देखो अलग-अलग countries है अलग-अलग accounting methods accounting policies follow करती हैं बहुत ज्यादा अलग नहीं होता बट हर किसी का थोड़ा बहुत change होता है में भी मेरे यहां depreciation में कुछ चल रहा हो उनके यहां depreciation में कुछ चल रहा हो US में तो हर country का थोड़ा सा अलग-अलग होता है बट अब क्या globalization हो चुकी आपको पता है हर country एक दूसरे के साथ transaction कर रही है तो अगर मेरे accounts अलग format में होंगे अलग form में होंगे तो उनके accounts अलग form में होंगे अलग format में होंगे compare नहीं कर सकता बहुत सारे analysis नहीं कर सकता कुछ-कुछ अलग होगा हमारा तो क्यासे करें तो एक body है body कौन सी है कौन सी body है international accounting standard board international accounting standard board इस body ने क्या बनाए IFRS international financial reporting standard कहता internationally आप लोग similar way में अपने accounts को represent करो अपने accounts को दिखाओ ताकि हम cross country comparison cross country analysis कर सकें ठीक है तो यह पहले क्या होता था पहले international accounting standard होता था इसको पहले क्या कहते था international accounting standard इसको किस ने replace कर लिया इसको replace कर लिया IFRS ने IFRS की full form आपको बदा लग गए international financial reporting standards क्या होते हैं यह मैंने आपको बता दिया कि international transactions और जब आपस में cross country comparison करते हैं accounts का तब इनको use करते हैं similar format होता है हर country का उसके अंदर हम इसको बनाते हैं अब इंडिया क्या कर रहा है इंडिया के पास दो choices है या तो IFRS अपना ले या अपन अपने अकाउंट को IFRS के standards पर लेकर आ रहा है धीरे-धीरे कुछ लेवल तक ले आया है कुछ लेवल पर धीरे-धीरे आगे बढ़ रहा है international standards पर लाने के लिए this is all for today's class अब आज का मैंने आपको जितना करवाया है एक बार ढंक से पढ़ लेना इसको बुक से भी देख ले झाल का मैंने अजाद की लेचे लेख लेवल आपको लेगे लेए